सात्यों राष्ट की रक्षा, संस्कृती की रक्षा, देश के लोगों की आशा, कांख्षाओं की रक्षा, सरफ नेक इरादों वाली मजबुत सरकार ही कर सकती है सोचिये भाई यो बैनों, ये महा मिलावट करने वाले अपने वाइदों में भी ये गोटाला करने के एकसे एकस्पर्ट है, के अपने वाइदों में भी गोटाला करते हैं उसमें भी हाथ सफाई दिखाई जाते हैं, साथियों, 2004 में एक कॉंग्रेस के पार्टी ने, ये हर बार नया नया डकोशला पतर निकालते हैं न, मैनिफेस्टों निकालते हैं मैं जड़ा 2004 का खोल करके दिखाता हूं, 2004 में एक कॉंग्रेस ने देश को वादा किया था, कि वो 2009 तक, 2009 तक ये 19 चल रहा है याद रहेगा आपको, याद रहेगा, 2004 में कहा था, और ये कहा था, 2009 तक, डेश के हर गर में, बिजली पहुचा देंगे क्या ये वादा पुरा हुआ था, ये वादा पुरा हुआ था, कॉंग्रेस और उसके साथियों ने, आपको दोखा दिया के नहीं दिया, 2014 में, आपने कॉंग्रेस की इस नियत को पहचाना, और इस चोकिदार को जिम्मेदारी सौपी, लाल किले से मैंने एलान किया था, कि एक हजार दिन में, अठारा हजार गाउं जहां बिजली नहीं पहुची है, हम उसको बिजली से जोड देंगे, एक हजार दिन होने से पहले, मैंने वादा पुरा कर दिया, इस देश के हर गाउं में बिजली पहुची है, गावों में बिजली पहुंचने के बाद हमने वादा किया कि सवभागी योजना के तहट देश के हर परिवार तक बिजली पहुंचाने का काम हम पूरा करेंगे काम तेजी से चल रहा है और मैं नितिश जी सुशील जी को बढ़ाई देता हूँ बिहार में उन्होंने लाल टे कर दिया और हर घर में बिजली पहुंचा दी आप हैरान हो जाएंगे आज जैसे बिहार में काम हुआ है गवर्नर रूल आने के बाद कि पहाड़ों में बर्फिली चोटियों पर जम्मू कश्मिर के हर घर में बिजली पहुंच गई भाईयों बहनों गरीब के घर बिजली पहुंचाने का काम कॉंग्रेस की सरकार भी करती थी ये लाल टेन वाली भी कर सकते थे लेकिन अब अपने अपने कुणमा का भला करना यही उनका काम था कोई फाम हाउस बना रहा था कोई शॉपिंग मॉल बनवा रहा था कोई शोरूम लूट रहा था तो कोई कोईले में लूट मचा रहा था कोई रेलिवे टेंडर में कमिशन खा रहा था तो कोई हेलिकॉप्टर सोदे में दलाली खा रहा था सब अपनी जिंदगी में रोशन करने में इतने व्यस्त थे कि उनके पास गरीब के घर बिजली पहुंचाने की फुर्सत नहीं थी यही इन मिलावटी करने वालों की सच्चा ह अपनी है अपनी है